नमश्का जरहड की हिंदी में आपका स्वागत है आज हम आपको कुछ ऐसे संकेतों के बारें बताएंगे जो कि आने वाली विपत्ति की और इशारा करते हैं व्यक्तिक इन संकेतों को पहचान कर साफधान हुजाना चाहिए आये जानते हैं कि जोति सस्वाश्ति में ऐसे कौन-कौन से संकेत बताएगे हैं हिन्दू धर्ब शास्त्रों का विशेश महत्तु माना गया है क्योंकि सास्त्रें बताएग गई बाते हमारे जीवन में कई तरह के बदलाव लेकर आती है यहां तक इस सास्तुर में कई ऐसे संकेत भी बताये गए हैं जो विपत्तिकी और इशारह करते हैं ताकि इन्हें जानकर संबल जायाना चाहिए जी हाँ यह संकेत आने वाले समय की सुब और अशुप प्रवाओं के बारे में बताते हैं आज हम आपको इनी संकेतों के बारे बताने जा रहे हैं जो भविष्य में होने वाली जुर घटनाओं की संभावना को दर्शाते हैं तो आई यह जानते हैं इन संकेतों के बारे पहला है काले चूहों का चादा संक्या में आना अगर घर में अचानक से काले चुहे ज़्यादा संक्या में आने लगी तो ये निकट भवश्य में आने वाली विवत्तियों के और इशारह करती है इसलिए इन संकेतों को चुरूल पैचानना चाहिए दूसरा है कुत्ते का रोना कोई कुत्ता घर के में गेट के सामने मूँ करके रोए तो घर में कोई समस्या या किसी के मिर्त्य होने का संकेत होता है इसलिए आपको पहले ही सचेत हो जाना चाहिए अगला है खुदाई में मरे हुए जीव कमिल अगर आप जमीन के कोई खुदाई कर रहे हैं और इस दोरान कोई मिर्त जीविया साप का दिखना आने वाले बुरे समय को दर्शाता है तो ये भी एक ऐसा संकेत होता है जो आने वाली भविश्य की दुर घटनाव या आने वाली भविश्य में होने वाली हमारे साथ बुरा होने का संकेत बताती है अगला है पक्षी का घायल होना यदि आपके घर के आंगर में कोई पक्षी घायल होकर गिरे तो यह निकड़ भविश्चे होने वाली दुरुघटना का संकेत होता है अगला है उल्लू का आवाज करना अगर आपके छट घर की छट पर उल्लू हाकर बैठ जाने और वे आवाज करें तो घर में अचानक विपत्ती आने का योग बनने लगता है अगला है बिल्लियों का लड़ना घर में बिल्लियों के लड़ने को भी अशुब माना गया है यह परिवार में होने वाले जगड़े की ओर इशारा करती है अगला है घर में दीमक या मदुमक्खी का चाता होना घर में दीमक की बांबी या मदुमक्खी का चाता होना घर के मुखिया के स्वास्त में होने वाली परिशानी की और इशारा करती है इसलिए घर में दीमक नहीं होना चाहिए ये मदुमक्खी का चत्ता नहीं होना चाहिए घर में कुतिय का परशव घर में यदि कुतिय परशव करती है तो ये ग्रह श्वामी के लिए अच्छा संकेत नहीं माने जाता है इसके कारण सत्रू की विद्धी होती है और अपने ही परिवार मत भेद होने लगता है अगला है गाय का स्वयम दूद पीन यदि पालतु गाय अपना दूद पीती हो या आत्याधिक सिर हिलाती हो तो घर के ग्रह श्वामी के उपर गर्ज बढ़ता है और भाग के खराब होने की और इसारा होता है अगली और आकरी चीज देवी की मूर्दियों का टूटना घर में किसी देवता की मूर्दी अथव अच्छे तर टूट जाए तो मिर्तु या मिर्तु समान कष्ट हो सकता है निवारण के लिए राम रक्षश शुरूत अथव दुरुगा मा की अरातना चुरूर करनी चाहिए तो आज हमने आपको कुछ ऐसे संकेतों के बारें बताए जो भविश्य में होने वाली बिपत्ती की और हमें इशारा करती है तो हमें उम्मीदे की आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी यदि वीडियो आपको पसंद आई हो तो आप इसको लाइक करें शेर करें और यदि आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर लें ताकि आप इसी प्रकार से जोतिस वीडियो को देख सके हमारे साथ बने रहने के लिए धन्यवा